आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Everyone, question है how biofertilizers enriches the soil, यानी बायोफर्टिलाइजर सॉइल को कैसे एनरिच करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं बायोफर्टिलाइजर्स की। तो बायोफर्टिलाइजर्स क्या होते हैं? बायोफर्टिलाइजर्स बेसिकली क्या होते हैं? ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो क्या करते हैं, इंक्रीज करेंगे। क्या करेंगे? इंक्रीज करेंगे न्यूट्रिएंट्स की अवेलेबिलिटी को। किसको? न्यूट्रिएंट्स की अवेलेबिलिटी को इंक्रीज करेंगे ताकि वो ज्यादा से ज्यादा किसके पहुंच सके, प्लांट के पास यानी क्रॉप के पास पहुंच सके। ये प्रोसेस कैसा हो सकता है? इनडायरेक्ट भी हो सकता है या तो फिर कैसे कर सकते हैं, डायरेक्टली भी इफेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो बायोफर्टिलाइजर्स में तो ये क्या-क्या फंक्शन करते हैं, जैसे कि हुआ नाइट्रोजन फिक्सेशन। क्या हुआ? नाइट्रोजन फिक्सेशन। ठीक है, नाइट्रोजन फिक्सेशन के अलावा क्या-क्या हो सकता है, जैसे कि फॉस्फोरस सॉल्युबलाइजिंग। क्या हो सकता है? फॉस्फोरस सॉल्युबलाइजिंग। हम जानते हैं फॉस्फोरस प्लांट डायरेक्ट नहीं ले सकता, उसका सॉल्युबलाइज्ड फॉर्म में यानी सॉल्युबल फॉर्म में होना जरूरी है। ठीक है, और क्या हो सकता है? प्लांट की ग्रोथ को स्टिमुलेट करना यानी स्टिमुलेटिंग प्लांट ग्रोथ। प्लांट की ग्रोथ को क्या करना है, स्टिमुलेट करने का जो प्रोसेस है उसमें भी कौन हेल्प करता है? बायोफर्टिलाइजर्स हेल्प करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो किस किस टाइप के हो सकते हैं, ये हो सकते हैं बैक्टीरियल। कैसे हो सकते हैं? बैक्टीरियल, क्योंकि हम किन की बात कर रहे हैं, ऑर्गेनिजम्स की। बैक्टीरियल हो सकते हैं और कौन से हो सकते हैं, साइनोबैक्टीरियल। कैसे हो सकते हैं? साइनोबैक्टीरियल हो सकते हैं, वी ए एम। ठीक है, वहीं हम बात कर सकते हैं किसकी, साइडोफोर्स की। किसकी कर सकते हैं? साइडरोफोर्स की बात भी कर सकते हैं। अगर हम पर्टिकुलरली बात करते हैं किसकी, बैक्टीरियल की, तो हम किसके बारे में बात करेंगे, राइजोबियम के बारे में। किसके बारे में? राइजोबियम के बारे में। राइजोबियम बेसिकली क्या है, एक बैक्टीरिया है। ठीक है, और ये क्या करता है, जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है, कौन सी नाइट्रोजन है, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन। ठीक है, उस एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को क्या करेगा, बेसिकली प्लांट को अवेलेबल कराएगा। किस फॉर्म में, नाइट्रोजनस कंपाउंड में। किस फॉर्म में, जो नाइट्रोजनस कंपाउंड होते हैं उस फॉर्म में क्या करेगा, प्लांट को अवेलेबल करवाएगा। ठीक है, या तो हम बोल सकते हैं नाइट्रोजनस कंपोनेंट या नाइट्रोजनस कंपाउंड। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये प्रोसेस जो है एक एंजाइम की प्रेजेंस में होती है और वो कौन सा होता है, दैट इज नाइट्रोजिनेस। कौन सा होता है, नाइट्रोजिनेस। ठीक है, तो अगर हमने देखा तो यहाँ पे क्या है, बेसिकली ये बायोफर्टिलाइजर क्या कर रहा है, ये बायोफर्टिलाइजर बैक्टीरियल है जो कौन सा है, राइजोबियम है। वो क्या कर रहा है, नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी करा रहा है किसे, डायरेक्ट प्लांट को। किसे, प्लांट को। ठीक है, प्लांट क्या करेगा, उस नाइट्रोजन को यूज करेगा और क्या करेगा, ग्रो करेगा। क्या करेगा, ग्रो करेगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।